नमस्कार, मैं हूं Rahila Rehman और आप देख रहे हैं Crystals Aur Hum। दोस्तों, किसी भी लड़की या लड़के की ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत पल वो होता है जब वो माँ और बाप बनते हैं। उनकी ज़िंदगी में एक नए मेहमान की दस्तक होती है। उस वक्त बस हम यही चाहते हैं कि हमारा बच्चा खुश रहे, तंदुरुस्त रहे, सेहतमंद रहे। तो क्या ऐसी सिचुएशंस में Crystals हमारी मदद कर सकते हैं? अगर हाँ तो कैसे? आपके इन्हीं सब कंसर्न्स पे बेस्ड है हमारा आज का ये एपिसोड। आइए बात करते हैं जानी मानी crystal expert Anoop Agarwal ji से कि कैसे हम अपने बच्चों को healthy रख सकते हैं Crystals के ज़रिए। आइए स्वागत करते हैं Anoop Agarwal जी का। अनूप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
नमस्ते अनूप जी। आ, मैं जैसे कि हमने बोला कि बच्चों की सेहत एक माँ बाप के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होती है।
यहाँ पे राहिला मैं बताऊंगा कि बच्चे की सेहत इम्पॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले बच्चे ने कंसीव से लेकर डिलीवरी तक, वहाँ पे वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि माँ की सोच या घर का एनवायरनमेंट, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं।
जी जी। हम्म हम्म। बिल्कुल, मैं यही पूछना चाहती थी। जी जी। हाँ हाँ। जी। एग्जैक्टली।
यहाँ पे हमारे पास जब भी पेशेंट आते हैं तो हम ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो Crystals उनको देते हैं उसको हम लोग पूरा स्टडी करने के बाद देते हैं, ताकि अगर माँ healthy, हैप्पी, तो बच्चे का भी वही नेचर आएगा।
जी। हम्म। ऑब्वियसली मदर जो है अपने बच्चे से कनेक्टेड होती है, तो जो उसके दिमाग में चल रहा होगा उसका इफेक्ट बच्चे पे ज़रूर आएगा।
हंड्रेड परसेंट
तो मदर का ट्रीटमेंट इस टाइम पे होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसमें बहुत आसान सा अनूप जी ने बताया कि Crystals आप यूज़ करेंगे तो उससे बहुत अच्छे इफेक्ट, पॉजिटिव इफेक्ट्स आपको दिखाई देंगे। अनूप जी, एक ईमेल हमारे पास आया है, उसको ले लेते हैं अगर आपकी इजाज़त हो।
sure श्योर श्योर.
जी, यहाँ पर आ, लिखा है इन्होंने कि अनूप जी, मेरा नाम आरती सिन्हा है, मैं आपका प्रोग्राम रोज़ देखती हूँ।
हम्म
अभी मुझे फोर्थ प्रेगनेंसी है, मैं चाहती हूँ कि मेरी संतान निरोगी हो, तो क्या मैं प्रेगनेंसी के दौरान Crystals यूज़ कर सकती हूँ?
हम्म बिल्कुल आरती जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा, आप यूज़ कर सकती हैं और अपने बच्चे को healthy भी ले सकते हैं।
जी।
लेकिन रिक्वेस्ट ये होगी कि आप एक बार बात कर लें, डिटेल ले लें। अगर आप ऑफिस के आसपास हैं तो आप मिल सकते हैं, और अगर आप किसी और सिटी पे हैं तो आप हमारे को ईमेल भेज दीजिए पूरी डिटेल्स, आपको कोरियर से भी मिल जाएंगे स्टोन्स, और उनको प्रॉपरली आप उनको यूज़ करिए।
जी।
और यकीन मानिए आपको बेनिफिट होगा ही होगा।
ओके, तो आरती जी आपको अपने सवाल का जवाब यहाँ पर मिल गया होगा और मैं बाकी दर्शकों से भी अपने यही कहना चाहूँगी कि अगर आप भी इसी तरीके की कोई परेशानी से जूझ रहे हैं और crystals का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हिचकिए मत। TV स्क्रीन पर लगातार आपको दिखाई दे रहे होंगे कॉन्टैक्ट डिटेल्स, आप हमें संपर्क कर सकते हैं। अनूप जी, यहाँ पर जैसे आरती जी का हमने केस लिया या फिर और प्रेग्नेंट वुमेन का हम लेते हैं, इनकी फोर्थ टाइम प्रेगनेंसी थी, ऐसे में कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाती हैं, तो उसमें किस तरीके के crystals आप सजेस्ट करेंगे?
यकीन मानिए मैं यहाँ पे इस बात को प्रूफ करता हूँ, जो हमने पूरा स्टडी किया है और कई सालों से मैं इसको स्टडी कर रहा हूँ।
जी। जी।
अक्सर लोग कह देते हैं कि जो जुड़वा बच्चे पैदा हुए हैं उनमें क्यों फ़र्क आया नेचर के अंदर, क्योंकि वो तो एक ही साथ थे।
हम्म हम्म। हाँ, बहुत फ़र्क मैंने भी देखा है। जी।
हाँ जी, तो उसके अंदर सिर्फ ये है कि जो मदर का मूड स्विंग है उसको आप स्टडी करेंगे तो वहाँ पे वो मिल जाएगा।
जी। हाँ। ओहो।
यहाँ पे हम लोग सिर्फ उसी चीज़ों को कंट्रोल करते हैं ड्यूरिंग दैट पर्टिकुलर पीरियड, और फिर आप जैसा चाहते हैं बच्चा आपका।
जी। ओके। <laughs> वैसा ही होता है। <laughs> तो बिल्कुल पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने के लिए मिलेंगे। एक और ईमेल अगर आपकी इजाज़त हो तो लेते हैं अनूप जी।
श्योर।
अनूप जी, मेरा नाम भावना चौहान है। सर, मेरा प्रॉब्लम ये है कि मैं जब भी प्रेगनेंसी प्लान करती हूँ तो दो से तीन महीने में मिसकैरेज हो जाता है।
हम्म हम्म
सर, मैंने मेरी पहली प्रेगनेंसी अबॉर्ट करवाई थी, क्या ये उसकी वजह से है या कोई और प्रॉब्लम है?
हम्म
मेरे और मेरे हस्बैंड की सारी मेडिकल रिपोर्ट्स भी नॉर्मल हैं, क्या crystals इसमें मेरी कोई हेल्प कर सकते हैं?
हम्म बिल्कुल भावना जी, इस केस के अंदर आपकी हंड्रेड परसेंट मदद हो सकती है। सिर्फ आपको डर निकालना है और अपने मन से ये चीज़ निकाल दीजिए कि ऐसा उसकी वजह से हुआ है। अगर एक गलती मेरे से हुई या कोई एक कंडीशन ऐसी ख़राब हुई तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार वही गलती होगी।
जी।
आप इन crystals को यूज़ कर लीजिए, मैं crystals आपको भिजवा दूंगा। वो पर्टिकुलर crystals हैं जो बॉडी के साथ टच करने हैं, दो स्टोन्स होंगे जो पकड़ने हैं, और इस तरह से आप मल्टीपल स्टोन्स होंगे जिनका यूजेस लिखा होगा, उनको आप यूज़ करिए।
जी।
और wish you all the best. मिठाई का डब्बा हमारा।
<laughs> बिल्कुल आपका, और ऐसे कई मिठाई के डब्बे तो ऑलरेडी आ भी चुके हैं।
जी।
तो भावना जी, हमें पूरी उम्मीद है कि आपकी प्रेगनेंसी होगी और healthy बेबी भी होगा। हमारी साइड से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं हैं उसके लिए और बहुत सारी दुआएं हम आपको दे रहे हैं उस चीज़ के लिए। बस आपको कांटेक्ट करना है, हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपकी TV स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रही हैं। अनूप जी आपको सजेस्ट कर देंगे कि कौन से crystals आपको इस्तेमाल करने हैं। अनूप जी, प्रेगनेंसी की हमने बात कर ली, यहाँ पर जब बेबी बॉर्न होता है उसके बाद भी कई तरीके की प्रॉब्लम्स आती हैं क्योंकि बच्चा बोल नहीं सकता, ऐसे में आप क्या सजेस्ट करते हैं?
हम्म जी। राहिला, यहाँ मैं एक केस बताऊँ, बहुत इंटरेस्टिंग केस था।
जी।
वहाँ पे बच्ची जो थी बारह तेरह साल की बच्ची, लेकिन बहुत ज़्यादा पेरेंट्स से नाराज़ रहती है।
जी। अच्छा।
अब वो क्या बाहर निकलती है हैप्पी हैप्पी, लेकिन पेरेंट्स को देखते ही उसको गुस्सा चढ़ जाता और वो उनका कहना नहीं मानती।
अब मदर उनको लेके आए, कहने लगे देखो जी ये बच्ची है, अब 12-13 साल की हो गई है, अगर इसने खाने के बर्तन है वो भी अब किचन में नहीं रख के आएगी, पानी भी पीना है तो बैठे बैठे हुक्म चलाएगी, और ये इस तरह से हो गई है जैसे ये मेरी बेटी नहीं मेरी दुश्मन हो।
जी। अच्छा। अरे!
अब इतनी ज़्यादा उनके अंदर फ्रिक्शंस बढ़ चुकी थी कि जिसको कोई भी आदमी देखे तो उसको आउटसाइडर को भी पता लग जाता था कि आपस में रिलेशन में स्ट्रेस है।
और बाहर नॉर्मल रहती थी?
बाहर अपने फ्रेंड सर्कल में बिल्कुल नॉर्मल।
ओके।
तो जब उस केस को स्टडी किया गया तो क्या रूट कॉज निकला?
जी। क्या?
ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उन्होंने उस बच्चे को एबॉर्ट करने की सोची थी, क्योंकि वो थर्ड इश्यू था और वो तीसरा बच्चा लेना नहीं चाह रहे थे और उन्होंने सोचा हम इसको एबॉर्ट करते हैं।
ओह गॉड! ओह गॉड!
लेकिन जब वो डॉक्टर के पास गए और वहाँ पे वो केस ऑलरेडी डिलेड हो चुका था तो डॉक्टर्स ने मना कर दिया।
जी। हाँ। जी।
अब उसका नतीजा क्या हुआ? उस बच्चे के अंदर ये फियर बैठ गया कि ये मेरी जान के दुश्मन है।
ओह गॉड!
अब वो वहाँ से जो चीज़ आई वो पेरेंट्स ने डाली, मदर की आई कि भाई हमें नहीं चाहिए।
हम्म हम्म। जी। बिल्कुल। हाँ हाँ।
मदर के अंदर फियर आई कि अगर ये लड़की हुई या क्या हुआ तो उसके अंदर और उनको फियर आ गया। तो जब उन चीज़ों को हमने डिस्कस किया और ये सारी चीज़ें निकली तो वहाँ पे हमने Crystals दिए जो बच्ची की मेंटल स्ट्रेंथ को स्ट्रॉन्ग करें, और फिर हमने काउंसलिंग पे चले।
प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। हम्म हम्म। जी।
तो वहाँ पे मेरे को तीन साढ़े तीन महीने का समय लगा, लेकिन आज वही परिवार बहुत खुश है।
हम्म हम्म। जी। हाँ।
और यकीन मानो उनका जितना, जब भी उनकी मेरे पास मेल या लेटर आती है, ये लिखा होता है आप कब हमारे शहर में आ रहे हैं ताकि हमारे साथ डिनर करिए।
अच्छा। जी। हाँ। अरे वाह!
<laughs> ये है।
बिल्कुल। यानी अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं या आप प्रेग्नेंट हो गए, कंसीव आपने कर लिया, तो उस टाइम पे आपको मेंटल जो काउंसलिंग होती है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
उसके अलावा आपको एक फिजिकल स्ट्रेंथ, मतलब जो आपके अंदर जो स्ट्रेंथ है वो भी ज़्यादा ज़रूरी है।
जी, जी, जी। उसको बिल्डअप करने के लिए भी किसी तरीके का crystal आप सजेस्ट करते हैं?
हाँ, उसी के लिए हम लोग crystal देते हैं ताकि आपका इम्यून सिस्टम बना रहे, आपकी मेंटल स्ट्रेस वो ना हो, आपकी स्ट्रेंथ जो है फिजिकल स्ट्रेंथ वो वहाँ पे बरकरार रहे।
अच्छा। हाँ, हाँ। जी, जी। हम्म, हम्म। ओके।
मतलब आप ये समझ लीजिए कि 80% Crystals काम कर देंगे, 20% आप लोगों का काम होगा और नतीजा आपके साथ।
एग्जैक्टली। तो आपको कदम बढ़ाना होगा अगर आपको अपनी ज़िंदगी में बदलाव लेकर आना है, अपनी परेशानियों को दूर करना है। Crystals आपकी मदद ज़रूर करेंगे, लेकिन वो निर्भर करता है आपकी अपनी सोच पर और आपकी अपनी स्ट्रेंथ पर। तो अगर आप भी Crystals के ज़रिए दूर करना चाहते हैं अपनी इसी तरीके की प्रॉब्लम्स को, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं
122 Jaina Tower 1, District Centre, Janakpuri, New Delhi 110054.
eight. आप हमें संपर्क कर सकते हैं इन नंबर्स पर nine one nine seven one seven six five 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 seven seven, nine one nine eight nine nine two nine one two zero two, zero double one four five six five one six one five. सुबह नौ बजे से रात नौ बजे तक। हमारा वेबसाइट है www.satyamani.org। हमारा ईमेल है info at the rate of Satyamani dot O R G.
Anoop ji, आप हमारे साथ मौजूद रहे, हमें इतनी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.
Thank you. और मैं यहाँ पे ये सजेस्ट करूँगा कि जितनी एक्सपेक्टेंट मदर्स हैं वो इन Crystals को यूज़ करें और देखें कि आने वाला भविष्य कितना उज्जवल और उनके हिसाब से होगा जैसा वो चाहते हैं।
जी। हम्म। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अनूप जी के सजेशन को ज़रूर मानेंगे और अगर आप एक्सपेक्ट कर रही हैं तो आप अनूप जी से आकर मिलेंगे और Crystals का यूज़ करेंगे। अगले एपिसोड में फिर होगी आपसे मुलाकात, लेकिन तब तक के लिए be positive, keep smiling and अपना ख्याल रखिए, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।